Hello friends, this is Prerna Dubey and welcome to my channel Stitching Professor. तो आज आपकी प्रोफेसर कौन सा लेसन लाई हैं, ये जानने के लिए जाना होगा हमें हमारी क्लास में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास। आज मैं आपको बताऊंगी सिंपल साड़ी से सुंदर ड्रेस बनाना। तो ये है मेरे क्लाइंट की साड़ी और ये है इसका पल्लू, अंदर है ये ब्लू कलर की। तो सबसे पहले मैं इसका पल्लू कट करके अलग कर दूंगी। अब हमें इसका प्रिंट देखना है और उस हिसाब से हमें कपड़े को बिछाना है। तो देखिए मैंने इसे डबल फोल्ड किया। अब मैं बॉडी मेज़रमेंट देखूंगी। तो मेरे क्लाइंट का जो बॉडी मेज़रमेंट है उसमें मैं दो इंच का मार्जिन लेते हुए चौड़ाई नापूंगी और इसे फोर फोल्ड में, आप देखिए मैंने इसे फोर फोल्ड में फोल्ड कर लिया है। अब मैं पूरी बॉडी की कटिंग करूंगी। तो जैसा कि मैं आपको हर वीडियो में बताती हूँ कि हमें कटिंग करते समय हर कटिंग में एक एक इंच का मार्जिन लेना है और चौड़ाई में हमें दो दो इंच का मार्जिन लेना है। क्योंकि मैं बॉडी में अस्तर नहीं लगा रही हूँ, इसलिए मेरे पास में जो पल्ले का एक्स्ट्रा कपड़ा बचा हुआ है उसे ही मैं अस्तर की तरीके से यूज़ करूँगी। तो उसकी कटिंग में क्या करूँगी कि ये जो मेरी बॉडी कटिंग हो गई है उस कपड़े को मैं इसी तरीके से बिछाऊंगी और इस कटिंग को उसके ऊपर रख के एज it is cutting कर दूंगी। तो देखिए मेरी ये बॉडी कट गई है। वीडियो को स्किप करके नहीं देखना है और करना है सब्सक्राइब मेरे चैनल Stitching Professor को। बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। अब हम कट करेंगे स्लीव्स। तो स्लीव्स के लिए भी हमें फोर फोल्ड में कपड़ा लेना है, उसकी लेंथ से हमें एक इंच का मार्जिन लेते हुए और कटिंग कर लेनी है। देखिए अब मेरी स्लीव्स कट गई। अब मैं कटिंग करूंगी घेर की। तो घेर की लंबाई है मेरी थर्टी सेवन, तो इसमें भी मैं एक इंच का मार्जिन लूँगी क्योंकि नीचे मुझे फोल्ड नहीं करना है, इसलिए एक इंच का मार्जिन लेते हुए कटिंग कर लूँगी। तो ये मेरी कटिंग हो गई है। हम चलते हैं मशीन पे। अब देखिए मुझे क्या करना है कि मैंने ये जो डबल बॉडी कट की है, यानी कि मेरे पास में बॉडी के चार पीस हैं, तो इसमें सबसे पहले मैं दो कपड़े को लेकर के और गले पे मैं स्टिचिंग लगा लूँगी। तो इस गले में हमें पट्टी नहीं लगानी पड़ती है, बिना पट्टी लगाए ही मैं आपको गला बनाना बताऊंगी। तो देखिए मैंने इस पे स्टिचिंग कर ली है। अब हमने जो डबल कपड़ा लिया है इसे हम पलट लेंगे। तो देखिए मैं आपको बताती हूँ कि किस तरीके से पलटना है। ये देखिए सिंपल जैसे हम कप उल्टे कपड़े को सीधा करते हैं उसी तरीके से पलट के अब ये शोल्डर को हम अच्छे से मिलाते हुए पूरे कपड़े को और इस पे कच्चा टाँका से हम पूरी बॉडी को स्टिच कर लेंगे ताकि कपड़ा हमारा इधर उधर नहीं हो।
अब हमें डालना है बॉडी में टक्स। तो आप देख रहे हैं कि शोल्डर का मैंने हाफ यानी कि सेंटर पॉइंट निकालते हुए उसे फोल्ड करके और कट का निशान लगा लिया है। तो देखिए उसी कट से, ये देखिए ये कट का निशान है, उसी कट से मैं कपड़े को फोल्ड करूँगी और वहाँ पे चार इंच की लंबी स्टिचिंग लगा लूँगी। इसी तरह से मैं दूसरे पार्ट को भी रेडी कर लूँगी। हमने ये जो नेक को पलटा है यहाँ पे हमें बिल्कुल बारीक एक नंबर की सिलाई लगानी है। अब हम क्या करेंगे कि बॉडी के सीधे सीधे पार्ट को आपस में मिलाकर और शोल्डर को जोड़ देंगे। इस तरीके से शोल्डर जोड़ने से शोल्डर में बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है। ये देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है। अब आते हैं हम आस्तीन पे। तो आस्तीन पे हमें नीचे की साइड में इसे फोल्ड करना है। तो सबसे पहले हम सिंगल फोल्ड करेंगे, फिर उसे डबल फोल्ड करते हुए सीधी सिलाई लगा लेंगे। अब देखिए मेरी ये स्लीव्स तैयार है। अब इसका मैंने जो सेंटर पॉइंट पे कट का निशान लगाया था, उस सेंटर पॉइंट को शोल्डर के स्टिचिंग से मैच करते हुए हमें इसमें स्लीव्स जोड़ लेना है। आप देख रहे हैं कि मैं आपको बहुत सरल तरीके से समझा रही हूँ, फिर भी आपको कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप comment करके पूछिए, मैं आपके हर क्वेश्चन का आंसर दूंगी। वीडियो कैसा लगा फटाफट से comment करके बताइए, क्योंकि मैं वेट करती हूँ आपके कमेंट्स का। तो देखिए मैंने दोनों तरफ स्लीव्स जोड़ ली है। अब नंबर आता है हमारे घेर का। तो जो एक पार्ट है बॉडी का, उसमें हम इसमें बिल्कुल पतली पतली यानी कि हाफ इंच से भी कम हमें पतली प्लेट्स लेनी है। तो देखिए मेरी ये प्लेट्स कंप्लीट है। आप देख रहे हैं कि इसका लुक कितना सुंदर आया है। इसी तरह से हमें बॉडी के दूसरे पार्ट को भी रेडी कर लेना है। मेरी एक सब्सक्राइबर हैं रोशनी शुक्ला जी, उन्होंने मेरे वीडियो को देख के अपने लिए एक साड़ी की ही ड्रेस तैयार की है, जिसका उन्होंने मुझे पिक भेजा है। तो इस तरह से आप भी यदि कुछ स्टिच करते हैं तो मेरे साथ शेयर कीजिए, मैं अपने वीडियो में आपके पिक्स ज़रूर दिखाऊंगी। तो देखिए मेरी ये फ्रॉक कंप्लीट है। अब हमें इसे स्टिच करना है साइड से। तो कटिंग करते वक्त हमने जो निशान लगाया था, हमें उसी निशान के ऊपर सीधी सिलाई लगा लेनी है। मेरे वीडियो को देखते समय मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स को ज़रूर चेक कीजिए, क्योंकि मैं वहाँ पे बहुत से काम के लिंक आपके लिए शेयर करती हूँ। किसी भी वेस्ट चीज़ को डिस्ट्रॉय करने से पहले Stitching Professor की प्लेलिस्ट ज़रूर चेक कीजिए, क्योंकि प्रोफेसर किसी भी चीज़ को वेस्ट नहीं जाने देती हैं। तो मेरी फ्रॉक हो गई है कंप्लीट। हम चलते हैं शमायरा के पास, देखते हैं इसका लुक कैसा आया। तो अभी आपने देखा कि मैंने आपको सिंपल साड़ी से सिंपल लॉन्ग फ्रॉक बनाना सिखाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बनना है स्टिचिंग में प्रोफेसर तो सब्सक्राइब कीजिए Stitching Professor. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई क्लास के साथ।